नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अभी अभी खबर आई है कि ईएसी का चीफ यानी मोदी जी को सलाह देने वाला सलाहकार विवेक देवराय ने संविधान बदलने की बात कही है। उसने कहा है कि the constitution should be changed now, यानी कि समय आ गया है, अब संविधान को बदल देना चाहिए। क्या आपको लगता है कि ये पैंसठ साल का बुढ़ा स्वयं बोल रहा होगा कि नहीं संविधान को बदल देना चाहिए? इसकी पैंसठ प्लस से ज़्यादा इसकी उम्र हो रही है। इस व्यक्ति ने आज तक इतनी उम्र में कभी भी किसी को सलाह नहीं दिया संविधान बदलने की। आज ये खुले मंच से कह रहा है कि संविधान को बदल देना चाहिए। मुझे तो नहीं लगता कि इसके अंदर की अंतर्यात्मा बोल रही होगी, जरूर इसके पीछे किसी और का हाथ है और इससे बुलवाया जा रहा है। वरना जिस मोदी जी के सामने बड़े-बड़े मंत्रियों के जबान नहीं खुलते, ये मामूली सा सरकारी नौकर होकर संविधान बदलने की बात कह सकता है, वो भी Bjp जैसे तानाशाह के आगे। दोस्तों अगर इसको वास्तव में संविधान बदलने की कल्पना आई इसके अंदर, ठीक है, तो इसको सबसे पहले मोदी जी को सलाह देना चाहिए कि मोदी जी संविधान बदल देना चाहिए, ठीक है। फिर मोदी जी को आकर पब्लिक के सामने कहना चाहिए कि भाई हमारा सलाहकार जो है विवेक देवराय ने कहा है कि संविधान बदल देना चाहिए, आप लोग क्या कहते हो? तब पब्लिक का रिएक्शन होता, विपक्ष ने कुछ कहता। लेकिन मोदी जी इस बात को नहीं कहकर बल्कि स्वयं अपने सलाहकार से कहवा रहे हैं। जरूर इसके पीछे आरएसएस और Bjp की मंशा है कि संविधान को खत्म करके यहाँ पे मनुस्मृति की स्थापना की जाए। साथियों, दरअसल संविधान बदलने की जो मानसिकता है इनकी ना, ये आज से नहीं बहुत पहले से है। लेकिन मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूँ, एक बार एक बार पूछना चाहता हूँ कि will you change the Indian constitution which was written by doctor B R Ambedkar? क्यों संविधान को बदलना चाहते हो? क्या खामियां हैं उसमें? अगर कोई चीज खामियां है तो बताओ पहले कि नहीं, हाँ ये खामियां है इसलिए संविधान को बदलना चाहिए, ठीक है। क्या will you change the constitution because a Dalit has written it? एक मनुस्मृति जैसी घटिया पुस्तक एक गंदी मानसिकता का व्यक्ति ने लिखा तो तुम उसे पवित्र मानते हो, अपने धर्म का हिस्सा मानते हो। लेकिन भारत के संविधान जैसे पवित्र पुस्तक जो भारत के हर एक नागरिक को स्वतंत्रता देता है, समानता देता है, सम्मान देता है, तुम उसे बदलने की बात बार-बार कहते हो। शर्म नहीं आती आप लोगों को?
दोस्तों, खैर इनकी मानसिकता तो पहले से है, क्योंकि संविधान एक दलित ने लिखा है इसलिए इनको रास नहीं आता। अगर कोई अदर कास्ट का व्यक्ति लिखा होता तो अब तक इसे पता नहीं ये लोग क्या मानते हैं। सोचो, मनुस्मृति जिसमें महिलाओं के बारे में अपशब्द लिखा हुआ है, जो देश के एक बड़ी आबादी के खिलाफ उनके शोषण को प्राथमिकता दी जाती है, ऐसी मतलब भाषा का प्रयोग किया गया है, उस पुस्तक के लोग पवित्र मानते हैं, अपने धर्म का हिस्सा मानते हैं, उसकी पूजा करते हैं। और संविधान एक दलित व्यक्ति ने लिखा जो कि सबके हित के लिए है, जो सबको समानता देता है, स्वतंत्रता देता देता है, बंधुत्व भाईचारा सिखाता है, उसे ये लोग बदलने की बात बार बार करते रहते हैं। और जिस व्यक्ति ने ये सलाह दिया है कि संविधान को बदलना चाहिए, ऐसे लोगों को इस देश में जूतों का माला पहनाना चाहिए। ठीक है, मैं कड़े शब्दों में कह रहा हूँ भाई, जिसको जो करना है कर लेना, ठीक है। जैसे तुम्हारी धर्म की बुक है वैसे संविधान को हम मानते हैं, और संविधान के खिलाफ कोई बोलेगा तो ये बर्दाश्त के बाहर है। जिस संविधान को तुम बदलना चाहते हो उसके बाद कौन तुम्हारे बाप दादा आएंगे जो संविधान लिखेंगे इस देश के लिए? मनुस्मृति लागू करोगे। मैं देश के एक बड़ी आबादी से अपील करना चाहूँगा कि साथियों, संविधान जो है खतरा में है, क्योंकि अगर आज हम अगर आज हम इस शोषण के खिलाफ, इस तानाशाह के खिलाफ अगर नहीं बोलेंगे तो कल आने वाली हमारी पीढ़ियां गूंगी हो जाएंगी, गुलाम हो जाएंगी। समझ रहे हो ना बात को? एक रिक्वेस्ट है, एक अपील है मेरी आपसे। संविधान बदलेगा तो मनुस्मृति लागू होगा, तब लोकतंत्र को खत्म कर दिया जाएगा और राजशाही को स्थापित किया जाएगा। तब वही होगा कि एक वर्ग का व्यक्ति सलाहकार होगा, एक वर्ग का व्यक्ति राजा होगा, बाकी जो वर्ग के लोग होंगे वो उनका गुलाम होंगे, जिनके ऊपर अत्याचार किया जाएगा, जिनके सामने ही देवदासी के नाम पर, देवप्रथा के नाम पर हमारे समाज की महिलाओं को खींचकर घर से ले जाया जाएगा। हमें मजबूर होना पड़ेगा घरों को छोड़कर जंगलों में रहने के लिए। ये लोग यही चाहते हैं, इसीलिए संविधान को बदलने की बार-बार इनकी मानसिकता जो है वो जाहिर होती रहती है। साथियों, जिन, जिन जिसने कहा है कि संविधान बदलने की ना, उसके खिलाफ ज़रूरत है आवाज़ बुलंद करने की, और उसकी उम्र चाहे पैंसठ हो चाहे सत्तर हो, उसके घर के हर व्यक्ति को जेल में डालने की अपील करनी चाहिए सरकार से, सुप्रीम कोर्ट से। समझ में आ रहा है? और जिनको अभी समझ नहीं आ रहा है उनको मैं बताना चाहता हूं कि अगर संविधान बदल गया ना मेरे भाई, तो जो तुम आज बेरोजगारी के खिलाफ, महंगाई के खिलाफ, शोषण के खिलाफ सड़कों पर उतर के धरना प्रदर्शन करते हो, सरकार से सवाल जवाब करते हो, कल वो नहीं कर पाओगे, कल वो नहीं कर पाओगे।
कल एक बस एक विशेष जाति के लोगों को छूट होगा कि वो चाहे शोषण करे चाहे अपराध करे, उनको सज़ा नहीं होगी। बाकी किसी भी जाति के लोग हों, S C S T O B C के लोग हों, अगर वो सरकार के खिलाफ, राजा के खिलाफ, इस जो सिंगोल थामने वाले मोदी जी के खिलाफ अगर आवाज़ उठाएंगे तो उनको सीधे गोलियों से भून दिया जाएगा। तो मेरी आपसे अपील है कि संविधान के खिलाफ जिसने भी इस तरह का अपशब्द का प्रयोग किया है उसको जूते मारना चाहिए।